एक कमलपती श्री विश्रु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार शीर सागर के बीच तेरा बास है लक्ष्मी मैया हर दम तेरे पास है शीश के शया पर तुम कर तेरे शुरौप चलती है स्वेष्टी ये तुमसे ही तवाब रूप चतुर भुझ तेरा जो सामने आता भगतों के मन को बड़ा रूप ये भाता एक हाथ में है तेरे सजती गदा दोजे में सुदर्शन चकर भी चल रहा तीजे हाथ में तो शंख बाज रहा है चोथे में पदम तो साज रहा है रूप चत और भुझ के होज से दर्शन जीवर और बिर्त्यों के कटते बंदा विरले ही दर्शन इस रूप का पाते रिशी माहात्मा भी देखना चाहते एक कमलपती श्री विष्णो जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार धर्ती पर बढ़ता है पाप का जो भार कोई ना कोई आप लेते हो अवतार पाप को मेटाने आप ही आजाते हो कश्ट अपने भगतों का देख न पाते हो रूप मट से हो पहला आप बनाएं राजा सत्य व्रत की अंजुनी में हो आएं बोले राजा से मैं सुरक्षित गही नेकर चलो मुझको राजस तुम कही नेकर राजा नोटे में तुमको चल पड़ा साथ मेरे चलो मेरा महन है बड़ा सोने के पात्र में तुमको रखूगा खाने पीने के कमी होने ना दूगा ऐसे ही हुआ था तेरा महन में आना सत्य व्रत को प्रलै से था बचाना सत्य व्रत को प्रलै से था बचाना एक कमलपती श्री विष्णु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार दैत्यों और देवों में रहती तना तनी कभी एक दुझे से उनकी ना बनी भूले से मिलकर कर आए सागर मथन अमरित भी निकलेगा और निकले रतन अमरित को पी के सारे हो जाए उमर रतनों से पूरी सभी चाहत लेकर मंदरा चल परवत को फिर उठा लिया कच्छप का रूप आपने बना लिया मंदरा चल परवत को पीठ उठाया सागर का मंथन तब हो ही पाया काल कोट विश तो सब से पहले निकला जिसको भोले राथ ने है कंथ में निंगला अपरत जो निक ना देवों को पिना दिया मोहिनी का रूप आप है बना लिया एक कमलपती श्री विश्णू जग के आधार करते हैं चरणों में तेरे नमस्कार करते हैं चरणों में तेरे नमस्कार करते हैं चरणों में तेरे नमस्कार रूप वरा फिर आप बनाएं क्योंकि इस धरा को तो ने तेरे छुपाएं रूप वरा बनाके आप आए हैं अपने दातों बीच धरा को ले आए हैं दान वो हिरन्याक्ष था वो बड़ा अन्याई नरक में हैं जाकर जिसने धरा छुपाई रूप वरा आपको बनाना पड़ा हिरन्याक्ष तो देख रहा खड़ा खड़ा अत्याचार हिरन्याक्ष का भी मिटाया आपके आगे पापी टिक नहीं पाया दान वो हिरन्याक्ष भी मार दिया आपका जो गोज था वो उतार दिया अपने भक्तों पर किया सदा उपकार सहन ना करना पड़ी भक्तों को अत्याचार एक कबलापती श्री विश्रु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार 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 हिरन्य कशप नाम का इक देत्य अन्याई करके तब ऐसी उसमें शक्तियां पाई नारी हो या नर मुझे मार न कोई पाई बेतर रहे कभी बाहर वो जाए अस्त्र और शस्त्र मुझे काट ना सके रात में मरू ना मैं मरू कभी दिन में भाक्त प्रहाद जो थे उसकी ही संतार बोले पीता से उनकी शक्ति पहचाल अपने ही पुत्र पे जल्म अढ़ाई है नर सिंग अवतार में फिर आप आई है ना ही दिन था तब ना ही पुरी रात अस्त्र शस्त्र नहीं थे बस आपके थे हात पाड़ दिया पेट नाखूनों को गड़ाया पापी को है पल में ही परलोक पठाया एक कमला पती श्री विष्णू जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार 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 फिर तो आप वामन के रूप में आएं छोटे से ब्राम्हन का रूप बनाएं तेरे नमस्कार राजा बली हुए एक बड़ी बनवार राज तिनों लोक पे करुमन में लिया ठार आकर सभी देवों ने की आप से विंती वामन के रूप में तुम आए हो तभी तीन पग धर्ती उससे दान में मांदी खुशी खुशी राजा बली ने भर दी हामी एक ही पग से है सारी धर्ती नाप दी और पग से दोजे अपने नापा अंबर भी बोले तीजा पैर रखू कहा बता राजा बली दिया है जो वचन दिवा शीश राजा बली ने है फिर तो जुकाया रखके पैर सर पर है पातान पठाया एक कमलपती श्री विश्रु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार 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 बन गए है प्रामण फिर आप पर शुरां शत्रियों को अपने बलका हो गया भिमान करने पड़ी आपको खुद माता की हत्यां कप किया जो भूले का तो दे दिया फरसां फरसां लेके फिर तो आप निकल पड़े हैं शत्री पापी धरती पर जो जुल्म बढ़े हैं करके एक एक सबको ही मिटाया है जिस जिस रिशी उपर जुल्म अढ़ाया है बढ़ नहीं सकता था जुल्म आपके रहतें आपको तो शत्री ब्रामण सभी कहतें छोड़ कर जो शास्त्र शस्त्र उठा लियां परशुराम आपका तो नाम है हुआ कम है कि आधरती पेजम का भार परशुराम का जो आप लेली आवतार एक कमलपती श्री विश्रु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार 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 फिर तो श्री राम का अवतार लिया है दानवों का आपने संघार किया है बचपन में ताड़ का है आपने मारे अहिल्याबे पत्थर से बन गए नारे देखने जो आये सीता का उस्व्यवर शिव का धनुष तोड़ दिया माने लिया वरन चोदा वर्ष फिर तो बनवास आई मरे आदा पूरोशो तम कहलाई आगे वन में दे दिये है मुनियों को दर्षन पंचवटी कुटिया में फिर लगे रहन सीता मा को धोखे से हर लिया रावण साथ हनुमान थे और भक्त वी भी शन रावण का अपने संहार किया है फिर धरा से पाप का कमभार किया है एक कमलपती श्री विष्णो जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार श्री क्रेश्न रूप में फिर आप है आएं गोकल में आखे की बाल लीलाएं बच्पन में पूतना का वध है किया नाग कालिया भे फिर तो हरा दिया माखन भी खाएं आप खूब चुरा के मोहलिया सब का मन बंसी बजा के राधा के संग ऐसी प्रीत लगाई एक पल भी रहना पाई बिनवा कनाई फिर तो आप लोट के मथरा में आएं कुबजा को दिया ऐसी सुन्दरी बनाई अपने बाबा कंस का संहार किया है श्री क्रिष्ण आपने अवतार लिया है फूर फूर पांडव का युध जो हुआ अरजुन को दे दिया ग्यान गीता का एक कमला पती श्री विष्णु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार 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 फिर तो हरी आप बुध महात्मा बने धर्म के प्रचार को फिर आप है चुने इस जग से मुह भग हो गया भक्ती के राह को फिर आपने चुना पत्नी और पत्र को फिर छोड ही दियां बट व्रिक्ष के नीचे आके तब बड़ा कियां धर्म का प्रचार बड़ा आप किये है महात्मा जी बध का अवतार लिये है भूर कल युग अब तो प्रभु आही गया है कलकी का अवतार वेदों में निखा है कलकी बन के जाने कब आप आएंगे बढ़ गए है पाप इन्हे जो मिटाएंगे तुम को काल रहा कब से ये गुल्षुन बढ़ गया है पाप आभी जाओ ना भगवन एक कमलपती श्री विश्रु जग के आधार करते हैं चर्णों में तेरे नमस्कार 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 ओम नमो भगवते वासु देवाय श्रीमन नारायन नारायन हरी हरी भक्त जनों जब जब धरती पर पापों का भार बढ़ता है तब तब श्री हरी भिन भिन स्वरूपों में अवतार धारन करते हैं और धर्म की रक्षा करने गेतु धरा पराते हैं भक्त जनों आज मैं आपको श्री हरी के नर्सिंग अवतार की कथा सुनाने जा रहा हैं कि कैसे भगवान श्री हरी ने नर्सिंग का रूप भरन किया और कैसे अपने अनन्य भक्त प्रहलाद के प्राणों की रक्षा करी श्री नर्सिंग अवतार के होने पर सभी ने भक्त प्रहलाद की भूरी भूरी प्रशंसा करी कि उन्ही की भक्ती के कारण भगवान को नर्सिंग अवतार लेना पड़ा और हिरना कश्चप के आतंक से उनको मुक्ती प्राप्त री परन्तु भक्त प्रहलाद इस विशे में क्या सोचते हैं आईए उनके उद्गारों को इस भजन के माध्यम से सुनते हैं तो एक बार फिर बोलिए फुलिए श्री हरी नारायन भगवान विश्नु की जै मेरा आप की के पासे सब काम हो रहा है मेरा आप की के पासे सब काम हो रहा है करते हो आप विश्नु मेरा नाम हो रहा है करते हो आप विश्नु मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की के पासे सब काम हो रहा है मेरा आप की के पासे सब काम हो रहा है जब फिर नकस्चप ने भगवान ब्रह्माजी से अनोखा वर्दान प्राप्त किया कि उसे न तो कोई दिन में मार सकता है न राद में न अस्त्र से न शस्त्र से न काट कर न पीट कर न अंदर न बाहर तब अगवान श्रीहरी ने नर्सिंग अव्तार के रूप में प्रकट होकर ब्रह्माजी के वर्दान की लाज रखते हुए धिरना कच्चप का अंत किया परन्तु उनका क्रोध शान्त नहीं हो रहा था भक्तों तब भक्त पहला था उनकी गोध में चड़कर बैट गए और उनकी स्तुती करने लगे कहने लगे ये श्रीहरी जब मेरे पिता ने मुझे परवत से नीचे फैका तब मैं श्रीहरी के नाम का जाब कर रहा था तब ही मुझे लगा कि आपके वरह अवतार ने जैसे दातों के मध्य धरा को बचाया था वैसे ही मुझे भी बचा लिया था भगवन मुझे ऐसा लगा आपकी चारों भुजाओं में मैं लेट कर आराम कर रहा हूँ पिर जब उन्होंने मुझे सागर में फेका तब भी श्रीहरी मैं आप ही का नाम ले रहा था जैसे जैसे सागर में डूपता जाता एक अनोखी रोशनी दिखती जाती आपने मुझे अपने श्रीहरी रूप का दर्शन दिया शेश की शैया पर आप लेटे थे मा कमला आपके पैर दबा रही थी ऐसा दर्शन पाकर मेरा जीवन धन्य हुआ फिर आपका मत्सवतार आया और मुझे सागर के तड़ पर वापस छोड़ गया परवत से जो गिरा में मुझे आपने बचाया सागर में जोट बोया हरी ने दरस दिखाया सागर में जोट बोया हरी ने दरस दिखाया बिन मांगे दर्श तुम रा आठोयाम हो रहा है मेरा आपकी है पासे सब काम हो रहा है मेरा आपकी है पासे सब काम हो रहा है प्रहलाद की अस्तुती सुनकर भगवान नरसिंग का क्रोध धीमे धीमे शांत हो रहा था वक्तू प्रहलाद अब उनकी गोध में बैठा आगे क्या बखान करता है सुना रहा हूं वक्तो कहता है ए भगवन आपने मेरे लिए तो स्वयम अपना विधान भी बदल कर रख दिया भगवन मेरी बुआ होली का जिसे भगवान का आशिरवाद प्राप्त था वर्दान प्राप्त था कि वो अगनी में नहीं जलेगी जब वो मुझे लेकर अगनी की चिता पर बैठी तब मेरे पिता ने सोचा था कि होली का तो बच जाएगी और मैं चल कर राख हो जाऊंगा परन्तु जब चिता जलाई गई तब भी मैं श्रीहरी के नाम की स्थोती कर रहा था अगनी जैसे जैसे तेज होती गई मुझे ऐसा लगता कि जैसे आपका शेशनाग मेरी च्छाया कर मुझे ताप से बचा रहा है और ये क्या प्रभू जिस होली का को नजलने का वरदान था वो जल कर राख हो गई विदी का विधान पलट गया और आपके नाम की जैजैकार होने लगी अगनी में लेके बैटी होली का मुझे थी भगवन अगनी में लेके बैटी होली का थी मुझे को भगवन चल गई थी वो स्वयम ही मुझे को बचाया भगवन उल्टा उसी पे उसका वरदान हो रहा है मेरा अपकी है पासे सब काम हो रहा है मेरा अपकी हिपासे सब काम हो रहा है नर सिंग अवतार की गोद में बैठा पहलार आगे कहता है प्रभू जब मेरा पिता हिरन्यकश्चप हर तरह से मुझे मारने से हार गया तब उसने यह लाव स्थंब बनवाया और उसे अगनी में तपा कर लाल कर दिया था प्रभू और जैसे ही वो मुझे उससे बांधने के लिए ले गया तो मैंने देखा उस तपते हुए लाव स्थंब पर एक चीटी चल रही मैं जान गया था प्रभू कि जब आप एक चीटी का ध्यान रखते हैं तो भला अपने भक्त का ध्यान क्यों नहीं रखेंगे मैं स्वयम तपते हुए लौस्थम से लिपट गया और आपके नाम का सुमिरन करने लगा जब मेरा बाल भी पांका न हुआ तो मेरा पिता खड़क लेकर जो ही मुझे मारने आया आप इस खंबे को फाड़कर प्रकट हुए प्रभू और प्रम्मा जी के वर्दान की लाज रखते हुए आपने मेरे पापी पिता का अंत कर दिया खंबे को फाड़े भगवन अपना दरस दिखाए पापी को मारा भगवन भगतों को थे बचाए मुख से मेरे सदा ही हर नाम हो रहा है मुख से मेरे सदा ही हर नाम हो रहा है मेरा अपती के पासे सब काम हो रहा है मेरा अपती के पासे सब काम हो रहा है हे नारायन हे श्रीहरी हे जगत के पालन हारे अब शान्त हो जाईए प्रभू शान्त हो जाईए और अपने वैकुंट लोग को लोट जाईए आपकी सदा ही जैजेकार है प्रभू आपकी सदा ही जैजेकार है आप भक्त बचसल है जगत के पालन हारे है मेरे जैसे अन्य भक्त भी आपकी स्तुति कर रहे हैं भग्वन अप आपके नर्सिंग अवतार का कार्य उन हो चुका है अपने पुने हरी नारायन स्वरूप में आईए भग्वन मुझे दर्श दीजी और मुझे कृदात कीजी इतना सुनना था कि श्री हरी नारायन अपने विराठ रूप में आए भक्त पहला को दर्श दी उसे धेरों आशिरवाद दिये और अपने वैकुन लोग चले गए और भक्त पहला श्री हरी नाम की मस्ती में डूबा गा रहा है श्री मन नारायन नारायन हरी हरी भजमन नारायन नारायन हरी हरी भगतों पे किर्पा करते, भब पार हो लगाते भगतों पे किर्पा करते, भब पार हो लगाते अम करते हैं आराधन, चंदन तिलक लगाते चरणों में आपके ही मेरा थाम हो रहा है मेरा थाम हो रहा है मेरा आपकी है पासे, सब काम हो रहा है मेरा आपकी है पासे, सब काम हो रहा है